आज हम बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही कम समय में, बहुत ही टेस्टी छत्तीसगढ़ की फेमस उड़द दाल की बिजौरी।
जय माता दी। हेलो फ्रेंड्स, नीलम रेसिपी में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं neelamjain। आज की रेसिपी छत्तीसगढ़ की फेमस डिश जिसका नाम है बिजौरी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
इंग्रेडिएंट्स: उड़द दाल इस कटोरी में एक कटोरी, रखिया का बीज आधा कटोरी, हरी मिर्च पंद्रह से बीस, स्वादानुसार नमक, फर धनिया आधा कटोरी, आधा कटोरी सफ़ेद तिल, एक छोटा टुकड़ा अदरक का। एक कटोरी उड़द दाल को सबसे पहले पानी में भिगा दें दो घंटे के लिए, फिर साफ पानी से धो लें। और अब इस एक कटोरी उड़द दाल का जो कि भीग चुका है, इसका बनाएंगे उड़द दाल की बिजौरी। इसे हम बिल्कुल चिकना पीस लेते हैं जार की मदद से। उड़द दाल को हमने फाइन चिकना बिल्कुल पीस लिया है, ये देखिए। अब इसे बड़े बॉल में डालेंगे। उड़द दाल पीसने के बाद अगला स्टेप है ये दो इंच का अदरक का टुकड़ा, फर वाला धनिया आधा कटोरी, पंद्रह से बीस हरी मिर्च, इसे ग्राइंड करेंगे हल्का दरदरा। ये देखिए अदरक, मिर्ची और फर धनिया को हमने पीस लिया है दरदरा। और अब इस पेस्ट को हम इस उड़द दाल के पेस्ट में, जिसे हम पीठी भी कहते हैं, उसमें डालेंगे। आधा कटोरी सफ़ेद तिल, जिसे हम थोड़ा सा बचा लेंगे, क्यों वो मैं आगे आपको बताऊंगी। रखिया का बीज आधा कटोरी, जिसे मगज भी कहते हैं। और अब स्वादानुसार नमक डालेंगे। इसे आप एक बार बनाइए और साल भर आप स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। इसे अच्छे से मिला लेते हैं, अच्छे से फेंट लेते हैं, जिससे कि हमारा नमक और बाकी इंग्रेडिएंट्स अच्छे से मिक्स हो जाए। ये छत्तीसगढ़ की बहुत ही फेमस डिश है। ये तो हो गई उड़द दाल की बिजोरी। एक फर धनिया और मिर्ची का भी बिजोरी बनता है, वो भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चाहें तो देख सकते हैं। चम्मच के बाद थोड़ा सा हाथ से भी लास्ट में अच्छे से फेंट लें। फाइनली बिजौरी का पेस्ट तैयार हो चुका है। चलिए बिजौरी बनाना शुरू करते हैं। उंगलियों की मदद से थोड़ा सा इस तरीके से पेस्ट को लेंगे और इस तरीके से जैसे हम बड़ी बनाते हैं उस तरीके से रखते जाएंगे। ये देखिए गोल गोल इस तरीके से। एक कटोरी में पानी लेंगे, उंगलियों को डिप करके इसको इस तरीके से फैलाएंगे। बड़ी जैसा हमने गोल गोल बनाया था उसे अब उंगलियों की मदद से, पानी की मदद से इस तरीके से फैला देंगे गोल गोल। जब हम पानी की मदद से इस तरीके से फैलाते हैं तो हमारे उंगलियों में ये चिपकता नहीं है और बहुत ही जल्दी बिजौरी का शेप बन जाता है, और वो भी बहुत ही आसानी से। थोड़ी सी तीली हमने बचाई थी, उसे भी उंगलियों की मदद से इस तरीके से बिजोरी के ऊपर में चिपकाएंगे। दिखने में भी सुंदर दिखता है और तिली का स्वाद भी बहुत बढ़िया आता है बिजोरी में। आप जब भी बिजोरी बनाएं सुबेरे जल्दी बनाएं ताकि सुबेरे से लेकर के शाम तक के इसे धूप मिल सके। इस तरीके से सारे बिजोरी को तैयार करेंगे। ये देखिए उड़द दाल की बिजोरी जिसे मैंने पूरा बना लिया है। इसे सुबह से शाम तक सूखने देंगे। शाम को इसे अंदर ले आएंगे घर में और दूसरे दिन फिर पलट के इसे फिर से सुखाएंगे। बिजौरी दो से तीन दिन में सूख जाता है, धूप के ऊपर डिपेंड करता है। उड़द दाल की बिजौरी सिर्फ तीन दिन में ही हमारी अच्छे से सूख गई है दोनों तरफ से। ये देखिए तीनों दिन बिजौरी को धूप बहुत अच्छे से मिला है।
ये देखिए हमारी बिजौरी तैयार हो गई है। इसे डब्बे में पैक करके रखें और जब मन चाहे निकाले, बनाएं, खाएं, खिलाएं और ये साल भर भी खराब नहीं होगा। इस तरीके से डब्बे में पैक करके रखें।
इसे फ्राई कैसे करना है वो मैं आपको बताती हूँ, जिससे कि इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया आएगा। गैस ऑन है और अब घी डालेंगे। आप चाहें तो तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तीन छोटे चम्मच घी मैं यहाँ ली हूँ। गैस का फ्लेम शुरुआत में हाई रहेगा। जब घी गर्म हो जाए उसके बाद गैस का फ्लेम कम कर देंगे और बिजौरी को इस तरीके से डाल देंगे और सिम में ही इसे दोनों तरफ अच्छे से पलट पलट करके तलेंगे, जिससे कि ये अंदर तक के अच्छे से सिक जाएगा। इसे हमें गोल्डन ब्राउन होते तक के सेकना है। इसे यदि हाई फ्लेम में सेकेंगे तो ये ऊपर से जले जले जैसा हो जाता है और अंदर से कच्चा रह जाता है। तो हाई फ्लेम में ना सेकें, इससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा, इसलिए इसे लो फ्लेम में तलेंगे। उड़द दाल की बिजौरी रेडी है खाने के लिए। ये बिजौरी खाने के स्वाद को बढ़ा देता है। पर दाल चावल के साथ भी आप खाएंगे तो सब्जी की ज़रूरत नहीं पड़ती है इस बिजौरी के साथ।
इसे आप ऐसे भी खा सकते हैं। So tasty, so crispy, yummy, बेहतरीन है ये। इसे आप भी घर में जरूर ट्राई करके देखिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, घंटी के बटन को भी जरूर दबा दें। Thank you for watching.